हैलो स्टुरेंट्स टोडेवी यार गूंग तो स्तार्ट अचैप्टर शेवेंच द्रॉइंग इन पेंट्स आप अपने कंप्टर में कैसे पेंट उसमें आप क्लरिंग करते हैं paint has many drawing tools and colors जो आपका paint program है उसमें बहुत सारे drawing tools भी है and colors भी है We have seen the paint window and we know the use of some tools In paint हमने देखा है paint window को and we know हम जानते हैं the use of उसका यूज करना कुछ tools का जो paint में है like the जैसे pencil tools eraser tools and the fill with color tools pencil जैसे हम लोग कुछ भी draw करना हो eraser हमको कुछ भी erase करना हो and fill with color tools कुछ भी color fill करने हैं जो भी color eraser tools color tools में let us recall these and also learn to use some more tools आज हम लोग इसके में कुछ और जो tools हैं उनके बारे में पढ़ेंगे this is the paint window यह आपकी paint window है इसको आप लोग ड्रोव भी कर सकते हैं अपने उसमें computer के notebook में आप इसको ड्रोव कर लीजिगा यह आपके मीनु बार सबसे first number आपका यह मीनु बार हो गया यह file edit view image color help यह सारे मीनु बार हो गए यह आपका tool box हो गया यहां सारे tools दिये हुए है pencil है colors है magnifier है और circle है square जो भी और यह आपका drawing area हो गया यहां पर आप drawing बनाएंगे जो भी आपको draw बनाना है वह यहां पर बनाना है और नेक्स आपका यह color tool हो गया color box है आपका यह आपको कोई भी color जो आपको color करना है वह यहां से आप color tools ले सकते हैं clear turn your page page number 46 the paint window has the following main parts paint window में three main parts आपके इसमें दिये हुए है सबसे पहले drawing area होता है जो drawing करते जहांपर हम लोग and next आपका tool box होता है है जिससे हम लोग tools लेते हैं जो भी आपको टूल चाहिए next है आपका color box color होता है जिसमें कौन सा color आपको यूज करना है वो भी आप उसमें ले सकते हैं first number है आपका drawing area drawing area में क्या करता है जो white area in the window window का होता है in the drawing area उसको कहते हैं this is just like a sheet on your drawing copy where you draw and color ये बिल्कुल आपके drawing sheet की जैसा होता है जैसे प्यार हम आप लोग draw करते हैं color करते हैं आपको drawing के लिए drawing sheet मिलती है वाइड कलर की drawing sheet होती है उसी जैसे वह होती है उसी तरीके से ये drawing area होता है आपका next आपका है toolbox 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 में क्या करते हैं आप the toolbox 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 is in on the left side of the paint window it has many tools we use these tools to draw and color in the drawing area toolbox आपका क्या काम करता है जब आपको paint window में कुछ भी बनाना है ड्रो करना है या कुछ color करना है तो आप उसमें से कोई भी टूल लेकर आप उसको कर सकते हैं toolbox कहां पर होता है paint window में left side पर होता है आपके toolbox और आपको उसमें सारे tools होते है pencil है color है उसके बारे में अभी हम लोग detail से पढ़ेंगे next आपका हो गया color box color box में देखे यह इतने सारे colors होते हैं आपके उसमें और इसके अलावा भी और भी colors होते हैं यह color box होता है आपका is like your box of coloring pencil जैसे आपके coloring pencils होती है उस तरीके से यह होता है it is located at the bottom यह आपके bottom में होता है आपके bottom में paint window के bottom में तो आपसे नीचे होता है we select a color from the color box to draw और color our pictures we select a color हम उसमें से color select करते है color box से और draw करते है और color करते है अपने pictures को अब यहां पर है आपका using different tools अब दिखेंगे हमने बता है ना tools में अभी बाद में बढ़ेंगे तो यह आपका tools है पूरा all the tools are mentioned with their toolbox यह सारे tools आपके mention होगे आपके toolbox में तो आपको यह draw करना है आपके left जहां पर plane है आपके notebook में computer की वहां पर आपको यह draw करना है यह toolbox आपका यह draw करना है एंड उसमें label भी करना है आपका यह सब उसमें दिया होगा यह eraser tool है आपका यह आपकी pencil tool है यह air brush tool है यह line rectangle है clips है fill with color tool यह आप fill with color जब आपको color करना होता हो तो सबसे पहले इस पर किलिक करेंगे दैन आप color कोई select कर सकते है यह आपका brush tool है यह brush font यह आपका text tool है जब भी आपको अगर उसमें paint में कुछ note down भी करना है तो आप उसमें note कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको यह font tool टेक्स टूल पर select करना होगा तो यह आपको ड्रॉख करना है अपने computer की notebook में कर दो कर दो कर दो